नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। दोस्तों आपकी ये क्वेश्चन आंसर की सीरीज चला शुरू कर रहे हैं hindi की, और यहाँ पे हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे और जिसकी जितनी तैयारी है यहीं पे सब कुछ पता चल जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर की सीरीज आपकी। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? Option number A, B, C या डी। देखिए पुल्लिंग या स्त्रीलिंग की पहचान आप लोग कैसे करेंगे? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की पहचान करने का सबसे आसान और सबसे अच्छा तरीका है कि उन शब्दों को वाक्य में प्रयोग कर लीजिए। अगर आप उन्हें वाक्य में प्रयोग करोगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। जैसे नगर आ गया, भाषा बोली जाती है, दया आ गई, माया आ गई या माया हो गई, ठीक है ना। जैसे कृष्ण ने माया कर दी, श्री कृष्ण भगवान ने माया कर दी या माया दिखा दी, ठीक है ना। तो ये सभी क्या है? स्त्रीलिंग। क्या है? स्त्रीलिंग। हमें क्या देखना है? पुल्लिंग। तो नगर आ गया, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्या? नगर। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। अध्यक्ष व अधिष्ठा में उपसर्ग बताइए क्या होता है? अध्यक्ष और अधिष्ठा में उपसर्ग बताइए क्या होता है? अध, अधि, ता, प्रति, इनमें उपसर्ग बताइए। देखिए उपसर्ग और प्रत्यय क्या होते हैं? ये शब्दांश होते हैं, शब्दों के अंश होते हैं। ये उपसर्ग और प्रत्यय शब्दों के अंश होते हैं, शब्दों के अंश होते हैं आपके उपसर्ग और प्रत्यय, ठीक है। क्या? प्रत्यय, ठीक है। उपसर्ग क्या होते हैं? किसी भी शब्द की शुरुआत में लगते हैं और प्रत्यय किसी भी शब्द के अंत में लगते हैं। तो जैसे अधिष्ठा और अधिष्ठा और अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो देखिए कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग है आपका अधि। क्या है? अधि। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अधि। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। सदाचार में उपसर्ग बताइए क्या होगा? सदाचार में कौन सा उपसर्ग है बताइए। मैंने अभी क्या बताया था कि उपसर्ग क्या होते हैं कि शब्द के अंश होते हैं, अर्थात शब्दांश होते हैं। ये किसी भी शब्द के शुरुआत में लगते हैं। क्या लगते हैं? किसी भी शब्द के शुरुआत में लगते हैं। तो क्या होगा? आचार, सद, सत या आर। तो क्या होगा आपका सदाचार में उपसर्ग? तो क्या होगा? सत। क्या होगा? सत होगा। अगर इसका संधि विच्छेद करोगे तो संधि विच्छेद होकर इसके बनेगा, इसका अक्सर संधि विच्छेद ही आपसे पूछा जाता है। तो क्या बनेगा? ये बनेगा सत प्लस आचार। इस तय के नीचे हलंत लगा हुआ है और नियम कहता है कि तय के साथ यदि किसी भी वर्ण के पहले अक्षर के सामने किसी भी वर्ण का क्या आ जाए, तीसरा, चौथा, पांचवा आ जाए, तो या कोई स्वर आ जाए या सघोष वर्ण आ जाए, छोड़िए सघोष वर्ण आ जाए। सघोष वर्ण क्या होता है आपको पता होगा या मैं आगे आपको बताता रहूंगा। तो सघोष वर्ण आ जाए तो पहला अक्षर अपने तीसरे में बदल जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? इसके स्थान पर द हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा? सदाचार बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा? सत होगा। सी, ऑप्शन नंबर सी। चौथे क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्न में से मिश्र वाक्य को पहचानिए। मिश्र वाक्य को पहचानिए।
निम्न में से मिश्र वाक्य को पहचानिए। Option number A, B, C या फिर डी। बताइए इनमें से आप मिश्र वाक्य को पहचानिए। देखिए मिश्र वाक्य मैं बताता हूं, रचना के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार होते हैं। रचना के आधार पर, तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन प्रकार होते हैं। नंबर एक पर क्या होता है आपका सरल वाक्य, सरल वाक्य नंबर एक पर होगा सरल वाक्य, नंबर दो पर होगा मिश्र वाक्य और नंबर तीन पर क्या होगा, नंबर तीन पर होगा आपका संयुक्त वाक्य। क्या होगा? संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। सरल वाक्य क्या होते हैं? सरल वाक्य वे होते हैं जो एक साधारण वाक्य होता है जिसमें एक उद्देश्य और एक उद्देश्य और एक कर्ता और एक उद्देश्य होता है, या एक उद्देश्य एक विधेय होता है। ठीक है, अगर मिश्र वाक्य की बात करता हूं, इसमें एक साधारण वाक्य पर दूसरा वाक्य आश्रित होता है। ठीक है, और संयुक्त वाक्य की अगर बात करूं कि संयुक्त वाक्य क्या होते हैं, इसमें एक या एक से अधिक वाक्यों को जोड़ा जाता है समुच्चय बोधक अव्ययों के द्वारा। इसमें एक या एक से अधिक वाक्य, दो या सॉरी दो या दो से अधिक साधारण वाक्यों को जोड़ा जाता है, या इसमें दो या दो से अधिक साधारण वाक्य एक साथ आते हैं, समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जोड़े जाते हैं। तो देखिए उसका सब कुछ खो गया, उसका सब कुछ खो गया, सूरज उग, उगने पर, यहाँ पे क्या है, सूरज उगने पर लिख लीजिएगा, यहाँ पर कुहासा फट गया, उसने अपना घर लुट, लुटा दिया, उसके पास जो कुछ था वह खो गया। तो बताइए क्या होगा, चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप बताइए क्या होगा, उसके पास जो कुछ था उसने सब खो दिया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैंने कहा था मिश्र वाक्य में एक वाक्य के ऊपर दूसरा वाक्य आश्रित होता है, तो उसके पास जो कुछ था उस वह खो गया, वह खो गया। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी चार का राइट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं पांच की। मुझे बताओ कि तुम्हारा जन्म कब और कहां हुआ था, इस वाक्य का भेद बताइए। बताइए इस वाक्य में कौन सा भेद है, या कह सकते हैं हम इस वाक्य वाक्य इसमें वाक्य का भेद बताना है आपको। मुझे बताओ कि तुम्हारा जन्म कब और कहां हुआ था, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य या फिर आश्रित वाक्य। रचना के आधार पर वाक्य के कितने प्रकार बताए हैं मैंने, तीन प्रकार बताए हैं रचना के आधार पर, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। तो इसमें आपको आंसर देना है क्या है। मैंने बताया था कि एक वाक्य के ऊपर जब दूसरा वाक्य डिपेंड करता है या आश्रित होता है तो वहां पर क्या होता है, वहां पर आपका मिश्र वाक्य होता है। तो मुझे बताओ कि तुम्हारा जन्म कब और कहां हुआ था, तो क्या होगा आपका मिश्र वाक्य, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह की। बच्चे बस से स्कूल जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है?
बच्चे बस से स्कूल जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? बताइए कहाँ से जाते हैं बच्चे? स्कूल जाते हैं बस से। देखिए कारक की बात करता हूं तो कारक के आठ प्रकार होते हैं। कौन कौन से? कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध का की के, ना नी रे, रा री रे, अधिकरण में पर और संबोधन हे अरे। तो कितने प्रकार हो गई? ये कर, ये कारक के आठ प्रकार हो जाते हैं। जब बच्चे बच्चे बस से स्कूल जाते हैं तो कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, जहां करण होता है वहां पर क्रिया को करने का साधन होता है। तो क्या हुआ देखिए, बच्चे बस से स्कूल जाते हैं, किससे जाते हैं? से। तो क्या हुआ, या तो करण होगा या फिर आपका अपादान से अलग होने के अर्थ में, वहां पर से अलग क्या अनु, अनुभूति कराएगा। यहां पर किससे जाते हैं? स्कूल जाते हैं, किससे? बस से। तो क्रिया क्या है? स्कूल जाना क्या है? क्रिया। और यहाँ साधन क्या है? बस। तो से क्या है यहाँ पर आपका करण कारक का चिन्ह है। तो क्या है आपका करण कारक, ऑप्शन नंबर ए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। अब बात करते हैं हम लोग सातवें क्वेश्चन की। वृक्ष से वृक्ष से पत्ते झड़ते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? बताइए, वृक्ष से पत्ते झड़ते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? अभी मैंने बताया था कि कारक के आठ प्रकार है, जिसमें से दो की विभक्ति होती है, एक होती है आपकी करण कारक की और एक होती है अपादान से अलग होने के अर्थ में। करण करण का जो से होता है वो हमें क्रिया को करने की अनुभूति कराएगा, ठीक है ना। जैसे आपका बच्चे बस से स्कूल जाते हैं या बच्चे बस के द्वारा स्कूल जाते हैं, और यहाँ पर क्या है, वृक्ष से पत्ते झड़ते हैं और अपादान में जो से है वो अलग होने की अनुभूति कराएगा। भाई वृक्ष से क्या झड़ते हैं? पत्ते। अर्थात वृक्ष जो था ये आपका क्या था, ये वृक्ष था, इससे पत्ते गिरे, पत्ते अलग हो गए। तो वृक्ष से पत्ते अलग हुए तो क्या हुआ आपका, यहाँ पर हो गया अपादान से अलग होने के अर्थ में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाता है। बात कर लेते हैं आठवें क्वेश्चन की, सर्वनाम के कुल कितने भेद हैं? सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो पांच, चार, आठ और छह। बताइए क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी, सर्वनाम के चार भेद होते हैं। क्या होते हैं? सॉरी छह भेद होते हैं। ऑप्शन नंबर डी छह भेद होते हैं, चार नहीं छह होते हैं। मैं डी बोल रहा था उसमें चार बोल दिया, तो छह भेद होते हैं सर्वनाम के। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। अगर छह के छह भेद की मैं बात करता हूं तो छह भेद होते हैं आपका पुरुषवाचक, क्या होगा? पुरुषवाचक, पुरुषवाचक। नंबर दो पर होगा निश्चयवाचक, निश्चयवाचक। नंबर तीन पर है अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक। नंबर चार पर है संबंधवाचक, संबंधवाचक। नंबर पांच पर है आपका निजवाचक, क्या होगा? निजवाचक। और नंबर छह पर क्या है आपका? प्रश्नवाचक। क्या है? प्रश्नवाचक। अगर पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करता हूं तो इसके तीन प्रकार होते हैं। नंबर एक पर है आपका उत्तम पुरुष, नंबर दो पर है आपका मध्यम पुरुष, और नंबर तीन पर क्या है आपका मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। क्या होगा? अन्य पुरुष। ये क्या होते हैं? ये पुरुषवाचक सर्वनाम के प्रकार होते हैं, ठीक है ना, प्रकार होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? छह प्रकार होते हैं।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की। कोई आ रहा है वाक्य में कोई किस प्रकार का सर्वनाम है, या कह सकते हैं कि रेखांकित पद में कौन सा सर्वनाम है। अब जैसे आपको अच्छा लगता है रेखांकित पद क्या है, ये कोई है, क्या है, कोई। देखिए वाक्य में कोई आ रहा है, इस वाक्य में कोई किस प्रकार का सर्वनाम है, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक, प्रश्नवाचक। तो बताइए क्या होगा कोई, तो ये होगा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाता है। कैसे, देखिए अगर बात करता हूं, मैंने क्या बताया अभी आपको कि सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं, सर्वनाम के छह प्रकार होते हैं और प्रत्येक सर्वनाम की पहचान होती है कुछ ना कुछ। जैसे अनिश्चयवाचक में कोई और कुछ का प्रयोग किया जाता है, कोई कुछ। जैसे एग्जाम्पल की मैं बात करता हूं, एग्जाम्पल होगा कोई आया है, क्या, कोई आया है, कोई आया है, कुछ लाया है, कुछ लाया है। यहां पर हमें नहीं पता कोई आया है, कौन आया है नहीं जानते, क्या लाया है नहीं जानते। तो क्या हुआ, अनिश्चयवाचक सर्वनाम में कोई और कुछ का प्रयोग करते हैं, तो कोई आया है और कोई आ रहा है में जो कोई है ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए अनिश्चयवाचक सर्वनाम। दसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा विशेष्य है, बताइए निम्न में से कौन सा विशेष्य है, निम्न में से कौन सा विशेष्य है। देखिए चतुर, अग्नि, मधुर, कर्मठ, क्या है ये, क्या है बताइए। देखिए अगर मैं बात करता हूं विशेष्य क्या होते हैं, विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं उसे विशेष्य कहते हैं। क्या कहते हैं, विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं उसे विशेषण कह, विशेष्य कहते हैं। और विशेष्य जिसकी सॉरी विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं उसे विशेष्य कहते हैं। जैसे संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। अगर संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। और विशेषण जिसकी विशेषता बताते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे विशेषण कहते हैं। जैसे बात करता हूं चतुर, चतुर होना क्या है, उसका एक गुण है, तो ये क्या हुआ, ये विशेषण है। जबकि पूछा क्या है, विशेष्य। मधुर की बात करूं, मधुर क्या है, मधुर होना भी उसका एक गुण है, ये क्या है, विशेषण है। कर्मठ अर्थात ये भी उसका एक गुण है। लेकिन अग्नि, अग्नि क्या है, अग्नि एक क्या है आपका विशेष्य शब्द है। कैसा, विशेष्य शब्द है, विशेष्य शब्द है। तो ऑप्शन नंबर बी दसवें का राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवें क्वेश्चन की बात करते हैं, वह नौकर नहीं आया, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है, बताइए। वह नौकर नहीं आया, इस वाक्य में कौन सा विशेषण है। विशेषण आपको पता है ना कि विशेषण किसे कहते हैं, विशेषण कहते हैं संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। अगर विशेषण के प्रकार की बात करता हूं तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं विशेषण के? चार प्रकार विशेषण के हो जाते हैं। नंबर एक की बात करता हूं तो गुणवाचक, क्या होगा, गुणवाचक। नंबर दो की बात करता हूं तो संख्यावाचक, क्या आपका संख्यावाचक। नंबर तीन की बात करते हैं तो आपका प्रश्न, सॉरी, नंबर तीन की बात करते हैं तो परिणामवाचक, क्या होगा, परिणामवाचक। और नंबर चार की बात करता हूं तो क्या होगा आपका गुणवाचक, संख्यावाचक, परिणामवाचक और आपका सार्वनामिक विशेषण। क्या? सार्वनामिक विशेषण। क्या होगा? सार्वनामिक विशेषण। ये चार प्रकार होते हैं विशेषण के, और विशेषण हमेशा किसकी विशेषता बताते हैं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। अब बात करते हैं वह नौकर आया है, इसमें कौन सा विशेषण है? नौकर आया है, गुणवाचक, परिणामवाचक, संख्यावाचक या सार्वनामिक विशेषण। तो इसमें कौन सा विशेषण है? इसमें आपका सार्वनामिक विशेषण है। अब सार्वनामिक विशेषण क्या होते हैं? सार्वनामिक विशेषण वे होते हैं जो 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 सर्वनाम जो सर्वनाम संज्ञा के लिए विशेषण का कार्य करते हैं। किसके लिए? संज्ञा के लिए विशेषण का कार्य करते हैं। उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें आपका सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। यहाँ पर आपका वह, वह क्या है? ये सर्वनाम है और नौकर के लिए क्या कर रहा है? ये आपका विशेषण का कार्य कर रहा है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका सार्वनामिक विशेषण हो जाता है। बात करते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन के राइट आंसर की, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बारहवें क्वेश्चन के बारे में देखते हैं, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं? बताइए, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं? किसके? क्रिया के, रचना की दृष्टि से। तो रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद होते हैं? क्रिया के दो भेद होते हैं रचना की दृष्टि से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन कौन से होते हैं? नंबर एक की बात करता हूं तो सकर्मक, सकर्मक, और नंबर दो की बात करता हूं अकर्मक। क्या होगा? अकर्मक। जिस कार्य को करने के लिए कर्म की आवश्यकता होती है वहां पर सकर्मक क्रिया, और जिस काम को करने के लिए कर्म की आवश्यकता नहीं होती वहां पर अकर्मक क्रिया की अकर्मक क्रिया होती है। सकर्मक क्रिया की बात करता हूं तो वह खाना खाते हैं, वह खाना खाते हैं, वह या राम खाना खाता है, राम खाना खाता है। क्या खाता है राम? खाने को खाता है। किसको? किसको खाता है? खाने को खाता है। तो खाना क्या है? एक खाना होता है ये खाना, और एक खाना क्या होता है ये आपका क्या भाई खाना क्या होता है? जैसे रोटी सब्जी ये सब क्या है? ये खाना है, है ना। और एक खाना क्या होता है जब हम खाते हैं, तो राम खाना खाता है, तो कैसी क्रिया है? सकर्मक। अगर मैं कहूं चिड़िया उड़ रही है, चिड़िया उड़ रही है, तो उड़ना कैसी क्रिया है बताइए? उड़ना क्या होता है? क्रिया। और क्रिया सकर्मक है या अकर्मक? तो क्रिया यहाँ पे क्या है? अकर्मक। तो उड़ना क्या है? उड़ना, उड़ना क्या है? अकर्मक। चलना क्या है? अकर्मक। चलना अकर्मक। नहाना अकर्मक, नहाना अकर्मक। दौड़ना अकर्मक। ठीक है, ये सब कैसी क्रिया है? आदि, ये सब अकर्मक क्रिया होती है। सकर्मक खाना पीना, ये क्या है आपके सकर्मक क्रिया। खाना हो गया, पीना हो गया, ये सभी कैसी है? सकर्मक। पढ़ना क्या हो गया? सकर्मक क्रिया है। ये सभी कैसी है? सकर्मक। तो रचना के आधार पर क्रिया के कितने प्रकार बताए हैं? दो, सकर्मक और अकर्मक। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, वे अविकारी शब्द जो, वे अविकारी शब्द जो शब्द जो दो शब्दों वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं क्या कहलाते हैं बताइए? क्या कहलाते हैं? वे शब्द जो दो वे अविकारी शब्द, क्या अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं? रीतिवाचक अव्यय, क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय या समुच्चय बोधक अव्यय। तो ऑप्शन नंबर डी समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं, इन्हें समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। अगर अव्यय की बात करता हूं, अव्यय क्या होते हैं? अव्यय वे शब्द होते हैं या अविकारी वे शब्द होते हैं जो लिंग, वचन और कारक के अनुसार जो अपने रूप में परिवर्तन नहीं करते, क्या कहलाते हैं? अविकारी शब्द कहलाते हैं। अगर अविकारी शब्द की बात करता हूं तो चार प्रकार होते हैं। क्या होते हैं? चार प्रकार। नंबर एक, अगर नंबर एक की बात करते हैं तो हम क्या होता है? क्रिया विशेषण अव्यय। क्या होगा? क्रिया, क्रिया विशेषण अव्यय। नंबर दो पर देखते हैं संबंध बोधक अव्यय। क्या होगा? संबंध बोधक अव्यय। नंबर तीन पर क्या होगा? समुच्चय बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय। और नंबर चार पर क्या होगा? विस्मयादि बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय। बात करता हूं क्रिया विशेषण अव्यय की, तो क्रिया विशेषण अव्यय के भी चार प्रकार होते हैं, स्थान, काल, रीति और आपका परिमाण। ये सब चार प्रकार होते हैं क्रिया विशेषण अव्यय के। तो तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी समुच्चय बोधक अव्यय। बात करते हैं आपके चौदहवें क्वेश्चन की, राम सो रहा है। आ गया आपका यहाँ पे पहचानिए, मैंने आपको बताया था कि कौन सी क्रिया को कैसे पहचानेंगे। राम सो रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? भाई राम सो रहा है तो सोना कैसी क्रिया है? द्विकर्मक, अकर्मक, प्रेरणार्थक या सकर्मक। देखिए जहां पर दो कर्म की आवश्यकता होती है, जैसे राम बच्चों को पुस्तक पढ़ा रहा है, राम बच्चों को पुस्तक पढ़ा रहा है, तो यहां पर कैसे कर्म है? दो कर्म है, तो द्विकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया जहां पे जिस कार्य करने के लिए कर्म की आवश्यकता नहीं होती, अकर्मक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया जहां पर कर्ता किसी दूसरे को प्रेरित करता है काम करने के लिए। सकर्मक क्रिया जहां पर क्रिया करने के लिए कर्म की आवश्यकता होती है, क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया कहलाती है। तो यहां पर क्या हुआ? राम सो रहा है, सोना, भाई क्या कर रहा है? सो रहा है। क्या, जैसे मैंने कहा राम पी रहा है, क्या पी रहा है? आपके पास आंसर होगा, सकर्मक क्रिया का हमेशा आंसर होगा और अकर्मक क्रिया का आंसर नहीं होगा। भाई राम पी रहा है, क्या पी रहा है? पानी पी रहा है, नारियल पानी पी रहा है, कोल्ड ड्रिंक पी रहा है, दूध पी रहा है, चाय पी रहा है, शीत पी रहा है, शहद पी रहा है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है? सो रहा है, बस सो रहा है, तो सोना क्या है? अकर्मक क्रिया। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अकर्मक क्रिया। ठीक है, अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? हम पंद्रहवें क्वेश्चन की बात करते हैं कि अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? सकर्मक, प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक या अकर्मक क्रिया। अब पढ़कर क्या होगा, क्या अब पढ़कर क्या होगा, यहां पर आपकी क्या है? पूर्वकालिक क्रिया है। क्या है? पूर्वकालिक क्रिया है। ऑप्शन नंबर सी पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी। सोलहवें क्वेश्चन की बात करते हैं, मीरा जोर से हंसी, इस वाक्य में किस प्रकार की क्रिया का प्रयोग किया गया है? मैंने आपको बताया था हंसना, दौड़ना, नहाना, चलना, आपका कैसी क्रिया है? ये सभी उड़ना, ये सभी सोना अकर्मक क्रिया है। कैसी? सीत मीरा जोर से हंसी, तो इस वाक्य में किस पर हंसना जो है कैसी क्रिया है? अकर्मक। कैसी? अकर्मक। ऑप्शन नंबर ए सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है। कैसी क्रिया है? अकर्मक क्रिया है। सत्रहवें क्वेश्चन की बात करते हैं, वह थोड़ा बीमार है, इस वाक्य में थोड़े में कौन सा क्रिया विशेषण है? क्रिया विशेषण। अब क्रिया विशेषण जो किसका प्रकार है? क्रिया विशेषण ये एक अव्यय का प्रकार है। अव्यय के कितने प्रकार बताए थे मैंने आपको? चार प्रकार मैंने अव्यय के आपको बताए थे। कौन कौन से बताए थे आपको? क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और आपका विस्मयादि बोधक अव्यय बताए थे, जिसमें मैंने क्रिया विशेषण के चार प्रकार बताए थे। कालवाचक क्रिया विशेषण आपका स्थानवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक और आपका क्या रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। लेकिन यहां पर क्या पूछा है? राम थोड़ा बीमार है। बीमार कितना है? थोड़ा है। कितना? थोड़ा। तो क्या स्थान की बात कर रहा है? नहीं कर रहा। क्या काल की बात कर रहा है? किसी समय की बात कर रहा है? उसने कहा थोड़ा बीमार है, नहीं, ये भी नहीं हुआ। परिमाणवाचक, रीतिवाचक, क्या कार्य को करने का ढंग बताया गया है? नहीं बताया गया, ठीक है ना। लेकिन परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय का इसमें प्रयोग किया गया है। ऑप्शन नंबर डी का इसमें प्रयोग किया गया है। तो वह थोड़ा बीमार है, कितना बीमार है? थोड़ा, मात्रा की बात कर रहे हैं तो, तो सत्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाता है। अठारहवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। और अठारहवां क्वेश्चन क्या कहता है? इनमें से वर्तमान काल का उदाहरण क्या है? बताइए, इनमें से वर्तमान काल का उदाहरण कौन सा है? वर्तमान काल के कितने प्रकार होते हैं? वर्तमान काल के आपके पांच प्रकार होते हैं। कितने? और काल के कितने प्रकार होते हैं? काल के तीन प्रकार होते हैं, जिसमें से वर्तमान काल, वर्तमान काल हो गया, भूतकाल और भविष्य काल, जिसमें से वर्तमान काल के पांच प्रकार, भूतकाल के छह प्रकार और आपके भविष्य काल के तीन प्रकार होते हैं। ठीक है, अब इसमें से वर्तमान काल को पहचानना है। उसने पढ़ा था, वह जाता है, वह खेल रहा था, वह पुस्तक पढ़ेगा। क्या वह खेल रहा है, सॉरी, उसने पढ़ा था, क्या उसने पढ़ा था, भूतकाल में जाएगा, रहा था ये भी भूतकाल में जाएगा, ये आपका तात्कालिक भूतकाल में जाएगा, और वह पुस्तक पढ़ेगा भविष्य में, वह जाता है, क्या आपका वह जाता है सामान्य भविष्य वर्तमान काल हो जाता है। अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अठारहवें का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वह जाता है। उन्नीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, वह आए तो, वह आया हो वाक्य में काल पहचानिए। देखिए, वह आया हो, वह आया हो वाक्य में क्या इसमें हेतु हेतुमत भूतकाल है, संभाव्य वर्तमान काल है, संदिग्ध कुछ होता नहीं, संदिग्ध भविष्य काल छोड़िए, और तात्कालिक वर्तमान काल है। बताइए इसमें से कौन सा आपका काल का भेद हो जाएगा? तो इसमें संभावना जताई गई है, संभाव्य वर्तमान काल का यह भेद हो जाता है। क्या हो जाता है? संभाव्य वर्तमान काल का भेद हो जाता है। वह आया हो, राम पढ़ा हो, राम ने क्या हो, राम पढ़ा हो, वह लौटा हो, वह लौटा हो। पर यहाँ पे क्या, क्या की गई है, किसी क्रिया के वर्तमान काल में होने की संभावना को जताया गया है। राम ने पत्र लिखा हो, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपकी वर्तमान काल में होने की संभावनाएं जताई गई है। अगर हेतु हेतु मद भूतकाल की मैं बात करता हूँ, हेतु हेतु मद भूतकाल के बारे में अगर मैं बताना चाहूँ तो कार्य हेतु हेतु मद भूतकाल में कार्य जो है भूतकाल में होना था, लेकिन किसी कारणवश नहीं हो सका। अगर एग्जाम्पल की बात करता हूँ तो वह जैसे वह जाता तो मैं आता, वह खाता तो मैं पीता। भाई वह जाता मतलब कार्य भूतकाल में होना था लेकिन किसी कारणवश नहीं हो सका, तो कहा गया है कि वह जाता तो मैं आता, वह खाता तो मैं पीता। तो ये क्या है आपका हेतु हेतु मद भूतकाल। अगर तात्कालिक वर्तमान काल की बात करता हूं, इसे तात्कालिक भी बोलते हैं, इसे निरंतरता, निरंतर वर्तमान काल भी इसे बोलते हैं। जैसे वह जा रहा है, वह जा रहा है, आप खेल रहे हो, मैं पढ़ रहा हूँ। क्या आप खेल रहे हो, मैं पढ़ रहा हूँ। तो क्या होगा, ये तात्कालिक वर्तमान काल का उदाहरण हो जाता है। अब आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, संभाव्य वर्तमान काल का ये एक उदाहरण है। बीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, सदैव में संधि क्या है। अगर किसी भी बच्चे को, किसी भी दोस्त को, किसी भाई को, किसी भी बहन को, किसी को भी कोई भी दिक्कत है, किसी बहन को, किसी को भी कोई भी दिक्कत है, तो वो कहाँ पे जा सकता है। किसी भी स्टैंड को, कोई स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत है तो वो आपको थ्योरी की क्लास लेनी है तो आपको थ्योरी की क्लास प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जाकर देख लीजिएगा। एक भी क्वेश्चन अगर आप छोड़ दो तो मुझे बता देना, मैसेज कर देना कि सर आपकी थ्योरी से ये क्वेश्चन सोल्व नहीं हो। इन क्वेश्चन को सर्च कर लेना, हर एक क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आया हुआ होगा, किसी ना किसी एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन आपको, सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। सदैव में कौन सी संधि है? सदैव में अयादि संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि। पहचान की अगर बात करता हूं तो दो मात्राएं हैं, तो संधि के कितने प्रकार होते हैं पहले तो ये देख लीजिए। संधि, संधि के तीन प्रकार होते हैं। नंबर एक पर है आपका स्वर संधि, नंबर दो पर आपका व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, और नंबर तीन पर है आपका विसर्ग संधि। क्या? विसर्ग संधि। स्वर संधि के प्रकार कितने होते हैं? D G V Y A. तो कितने हो गए ये? D G V Y A, पांच प्रकार होते हैं किसके? आपके स्वर संधि के। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, जन संधि और अयादि संधि, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग सदैव में कौन सी संधि है। देखिए ये बनेगा, अगर संधि विच्छेद करना चाहूं मैं इसका, सदा प्लस एव, किसमें टूटेगा? सदा प्लस एव में। यहां से आएगा आ प्लस ए, क्या बनेगा? ये बनेगा ए। तो क्या हो गया? ए की दो मात्रा यहां पर आ जाती है, तो कौन सा हो गया? वृद्धि संधि। क्या हो गया? ये आपका वृद्धि संधि का उदाहरण हो जाता है। किसका? वृद्धि संधि का उदाहरण हो जाता है। बीसवें question option number B right answer. इक्कीसवें क्वेश्चन की बात करता हूं, उत्च्छिष्ट और का संधि विच्छेद करिए, इसका संधि विच्छेद करिए। किसी को भी किसी भी टॉपिक में, इतने सारे मैंने अभी कराए हैं आपको ये, इनमें किसी भी टॉपिक में कोई दिक्कत है आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, आपको वहां पर फुल थ्योरी की क्लास, थ्योरी की क्लास आपको फुल मिल जाएगी, एक ही जगह पे सारी क्लास आपको मिल जाएगी थ्योरी की। आप जाइए और वहां से थ्योरी कवर कर लीजिए, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अब देखते हैं उच्छिष्ट का संधि विच्छेद करते हैं हम लोग। अगर इसका संधि विच्छेद करता हूं, इसमें संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, उत प्लस शिष्ट, क्या हो जाएगा, उत प्लस शिष्ट। यहाँ पे तय है, अगर मैंने आपको कहा था कि तय, यदि तय, तय नियम के अनुसार यदि तय के सामने कोई शय आ जाता है, शय, तो तय क्या हो जाता है, तय आधे च में बदल जाता है और शय का क्या हो जाता है, शय का छह हो जाता है। क्या, शय का छह और तय आधे छह में, तो उत प्लस शिष्ट, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा उच्छिष्ट, उच्च शिष्ट बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है। बात करते हैं बाईसवें क्वेश्चन की, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं, बताइए। कांस्टेबल यूपी पुलिस 2018 का ये क्वेश्चन है। क्या यूपी पुलिस 2018 का ये क्वेश्चन है कि जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण के सहायक होते हैं, व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं, उसे क्या कहते हैं, व्यंजन कहते हैं, स्वर कहते हैं, संज्ञा कहते हैं या विसर्ग कहते हैं। तो क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं, स्वर। स्वर ऐसी ध्वनि है जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। क्या, स्वतंत्र रूप से। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के, दो प्रकार के होते हैं, एक स्वर और एक व्यंजन। कुल प्रकार कितने होते हैं, बावन, ये बाद में देखेंगे, ठीक है। स्वर की बात करता हूं तो स्वर जो है वो स्वतंत्र ध्वनि है और व्यंजन क्या है, ये स्वतंत्र ध्वनि नहीं है, परतंत्र है। व्यंजन स्वर का उच्चारण करते समय किसी की भी सहायता की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन व्यंजन का उच्चारण करते समय हमें सहायता की आवश्यकता होती है किसकी, स्वर की। तो ऑप्शन नंबर बी बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है। तेईसवें क्वेश्चन की बात करता हूं, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। मैंने आपको बताया था कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान के लिए आपको उसे वाक्य में प्रयोग कर लेना। किसी भी शब्द को आप वाक्य में प्रयोग करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि स्त्रीलिंग है या फिर आपका आंसर पुल्लिंग में पहचान आपको इसमें हो जाएगी, बहुत ही आसानी से हो जाएगी। क्या, बहुत आसानी से। जैसे विवाद हो गया, आभार प्रकट, आभार प्रकट कर दिया, हमला हो गया, हरकत हो गई, क्या हरकत कर दी, इसने हरकत कर दी, इसने हरकत कर दी, ये कहते हैं ना कि इसने हरकत कर दी, है ना। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हरकत, ऑप्शन नंबर डी तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बात करते हैं चौबीसवें क्वेश्चन की कि निम्न में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है। निम्न में से आपका अंतस्थ व्यंजन कौन सा है। अंतस्थ व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं, अंतस्थ व्यंजन चार प्रकार के होते हैं। कितने, चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। चार प्रकार कौन कौन से होते हैं? ये, रे, ले और वे। कुल कितने होते हैं? चार होते हैं। ये, रे, ले, वे। अंतस्थ व्यंजन कितने होते हैं? चार। तो इसमें से क्या होगा? वे। वे क्या है? आपका अंतस्थ व्यंजन का उदाहरण है। बात करते हैं आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है, निम्न में से घोष, निम्न में से घोष वर्ण कौन सा है? बताइए, निम्न में से घोष वर्ण कौन सा है? घोष वर्ण, तो घोष वर्ण किसे कहते हैं बताइए। आपको इसका आंसर ऑफलाइन कमेंट करके देना होगा, ठीक है। मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं बता देता हूं, घोष को ही सघोष कहा जाता है, सघोष कहा जाता है। सघोष की बात करता हूं तो कुल इकतीस सघोष वर्ण होते हैं, सभी स्वर सघोष होते हैं। प्रत्येक व्यंजन वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा सघोष वर्ण में आते हैं। क्या? कै, ख, ग, घ, ड, ये क्या होते हैं? तीसरा, चौथा, पांचवा सघोष वर्ण में आते हैं, ठीक है ना। तीसरा, चौथा, पांचवा सघोष वर्ण में आते हैं। अगर मैं बात करता हूं कि अंतस्थ व्यंजन ये, रे, ले और वे भी सघोष, ये चार सघोष होते हैं और एक और है सघोष होता है। क्या? एक और है भी सघोष होता है। तो ये कितने हो गए? कुल इकतीस। तो बताना है कि पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें से घोष वर्ण कौन सा है, ठीक है। आपको कमेंट करना है, ऑफलाइन कमेंट करके आपको आंसर देना है। तो आज के लिए इतने रखेंगे दोस्तों, आपने क्लास ली, इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।